वेलकम टू ब्रेन ग्रीन दुनिया इस चैनल में आपको वो सब मिलेगा जिससे आप एक इनफॉर्मड और फ्रूटफुल लाइफ चीज सकते हैं इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक और कॉमेंट करना बिलकुल भी न भूले दोस्तों, हर इनसान को उसकी लाइफ को जीने की एक कीमत अदा करनी पड़ती है अपने सपनों को जीने की और उन्हें पूरा करने की कीमत अदा करनी पड़ती है कोई भी इनसान यूही बड़ा नहीं बन जाता लगबाय चांस जैसी कोई चीज नहीं होती आज अगर कोई इनसान ऐसा है जो बुलंदियों के शिखर पर है और जिसे आप समझते हैं कि यह है तो बिना महनत के या बिना कीमत अदा किये महान बन गया तो कमी आपके समझने में है आपको अगर यह महसूस होता है कि उस इनसान के साथ लगबाय चांस जैसी कोई चीज हुई है तो इसका मतलब है कि आप अनजान है आप अनजान है उन दिनों और रातों से जिनमें हार्ड वर्क करने में उस इंसान ने अपनी चान लगा दी आप अंजान है उस इंसान के उन बुलंद होंसलों से जो लोगों के तानों से तोटे नहीं हम जब भी किसी बड़े इंसान का जिक्र सुनते हैं या इंट्रिव्यू देखते हैं तो हम उस आधे घंटे की क्लिप से जज़ कर लेते हैं कि वह इंसान कैसा है जबकि उस इंसान की लाइफ पहले कैसे रही क्या क्या सेक्रिफाइसिस उसने किये हैं कैसे कैसे फेलियर्स का उसने सामना किया है और किन किन मुसीबतों का उसने मुकाबला किया है इस बारे में सोचने की हम कोशिश ही नहीं करते इस दुनिया में कुछ भी फ्री नहीं है हर किसी को स्वर्ग में तो जाना है लेकिन मरना कोई नहीं चाहता जितना बड़ा आपका सपना होगा उतनी ही ज्यादा कीमत आपको देनी होगी आईए अब ऐसी पांच चीजों के बारे में बात करते हैं जिन में हम जानेंगे कि अपने सपनों को पूरा करने के लिए हमें क्या कीमत चुकानी पड़ेगी नमब वन टाइम हमारे पास कुछ बढने के लिए और कुछ बड़ा करके दिखाने के लिए बहुत ही लिमिटेड टाइम है जिस दिन भी हमें इस लिमिटेड टाइम की कॉंसेप्ट का एहसास हो जाएगा उस दिन हम टाइम को बरबाद करना छोड़ देंगे आज सुभा हम उठे हैं और हमने आज का सूरज देखा है लेकिन इस बाद की कोई गैरेंटी नहीं है कि हम आने वाला कल देख भी पाएंगे या नहीं इसलिए इस टाइम को समझदारी से यूज करने में ही हम सब की बहतरी है सक्सेस को पाने के लिए हमें अपना वक्त देना होगा हमें हार्ड वर्क करने में अपना टाइम इन्वेस्ट करना होता है क्योंकि सक्सेस वक्त मांगती है इसलिए हार्ड वर्क में अपने टाइम को इन्वेस्ट कीजिए क्योंकि जो टाइम एक बार निकल गया वह वापिस नहीं आएगा आप अपने आप से आज पूछिए कि जो आपका सपना है या जिस गूल को आप अच्छिव करना चाहते हैं कि उसके मुताबिक आप एफर्ट्स कर रहे हैं या बस खुली आँखों से सपने ही देख रहे हैं जिस मुकाम तक आप पहुँचना चाहते हैं उस तक आप बिल्कुल पहुँच सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको यह सोच कर एफर्ट्स करना नहीं छोड़ना है कि सक्सेस एक ना एक दिन तो आपको मिल ही जाएगी वह एक दिन जब आपको सक्सेस मिलेगी वो तब ही आएगा जब आप उसके लिए अपने एफर्ट्स पुटाउन कर रहे होंगे सक्सेस के लिए हार्ड वर्क और डिटर्मिनेशन की जरूरत होती है इसलिए अपने गोल तक पहुँचने के लिए हमेशा अपने एफर्ट्स पुट करने के लिए तयार रहे है 3. Self Discipline हमारे गोल्स तक पहुँचने के लिए टाइम और एफ़र्स के साथ साथ फोकस्ट रहना भी बहुत जरूरी है माल लेजिए कि आज आज आपने अपने गोल के लिए टाइम भी दिया और एफ़र्स पुट किये लेकिन जब आप अपने गोल की ओर फोकस्ट नहीं है तो फिर सिर्फ एक दिन हार्ड वर्क करने से कुछ नहीं होगा इसके लिए consistency जरूरी है और consistent बने रहने के लिए आपको फोकस्ट होना भी जरूरी है अगर आप फोकस्ट और motivated रहना चाहते हैं तो आपके अंदर self discipline होना चाहिए और यह discipline आपके goals के लिए नहीं बलकि आपकी everyday की life में होना चाहिए सुभा उठने से रात के सोने तक आपके life discipline होनी चाहिए तब ही आप success की ओर बढ़ सकते हैं इंसान अपने आखरी दम तक कुछ न कुछ सीखता रहता है और यह सीखने की आदत ही उसे बीते कल से बहतर बनाती है सकसेस पाने के लिए भी आपको लगातार, learn और improve करना पड़ेगा इसलिए आज और अभी से आप अपने personal और professional development पर ध्यान देना शुरू कर दीजिए अगर आप अपनी life में कुछ अच्छेव करना चाहते हैं तो आपको अपने comfort zone के cocoon से बाहर निकलना होगा क्योंकि जब तक आप इसमें बंधे रहेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि दुनिया कितने खुबसूरत है और इसके पास आपके लिए क्या क्या opportunities है इसलिए calculated risk लेने की आद़ट डालिए जो आपको बहुत आगे तक ले जाएगी इस वीडियो में हमने उन पांच चीजों के बारे में जाना जो हमें यह बताती है कि किस तरहां हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए कीमत चुकानी पड़ेगी सबसे पहले आपको अपने सपने के लिए वक्त निकालना पड़ेगा उसके बाद hard work करना पड़ेगा और साथ में अपने गोल्स तक पहुचने के लिए आपको sincere efforts भी डालने होंगे सेल्फ डिसिप्लिन रहकर ही आप focused और motivated रह सकते हैं सकसेस के लिए continuously सीखते रहना और खुद को बहतर बनाना भी सरूरी है सकसेसफुल होने के लिए आपको risk भी लेने होंगे लेकिन वह सभी calculated risks होने चाहिए घंक्यू brain grain family अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like और channel को अभी subscribe जरूर कर दें और अगर कोई ऐसा topic जिस पर आप हमारी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें comment करके जरूर बताएं जल्द ही मिलते हैं एक और शानदार वीडियो के साथ